सवाल टेरारोसा का औपचारिक विकास भूमि के उस हिस्से में होता है जिसमें शामिल है। ए. चूना पत्थर, बी. साइनाइट, सी. ग्रेनाइट, डी. बलुआ पत्थर। सही उत्तर है ए. चूना पत्थर। सवाल मिट्टी का निक्षालन एक बड़ी समस्या है। ए. उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में, बी. अफ्रीकी सवाना में, सी. भूमध्य क्षेत्रों में, डी. ऑस्ट्रेलियाई डॉन्स में। सही उत्तर है ए. उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में। सवाल केशिकाएं सबसे अधिक प्रभावी होती हैं। ए. चिकनी मिट्टी, बी. सिल्ट मिट्टी, सी. रेतीली मिट्टी, ड. दोमट मिट्टी। सही उत्तर है ए. चिकनी मिट्टी। सवाल मृदा संरक्षण वो प्रक्रिया है जिसमें ए. बंजर भूमि उपजाऊ में परिवर्तित हो जाती है, बी. मिट्टी वातित है, सी. मिट्टी का क्षरण हुआ है, डी. मिट्टी को नुकसान से संरक्षित किया जाता है। सही उत्तर है डी. मिट्टी को नुकसान से संरक्षित किया जाता है। सवाल हेलोफाइट्स का विकास किसमें होता है? ए. अम्लीय मिट्टी, बी. ठंडी मिट्टी, सी. कैल्शियम युक्त मिट्टी, डी. नमकीन मिट्टी। सही उत्तर है डी. नमकीन मिट्टी। सवाल निम्नलिखित में से कौन मिट्टी में नाइट्रोजन जोड़ता जोड़ता है? एक। जानवरों द्वारा यूरिया का उत्सर्जन, दो। मनुष्य द्वारा कोयले को जलाना, तीन। वनस्पति की मृत्यु। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए. केवल एक, बी. केवल दो और तीन, सी. केवल एक और तीन, डी. एक, दो और तीन। सही उत्तर है सी. केवल एक और तीन। सवाल कंटूर बंडिंग मृदा संरक्षण की एक विधि है जिसका उपयोग किया जाता है। ए. डेजर्ट मार्जिन, तेज हवा की कार्रवाई के लिए उत्तरदायी। बी. कम समतल मैदान, धारा के पाठ्यक्रम के करीब बाढ़ के लिए उत्तरदायी। सी. स्क्रबलैंड्स, खरपतवार विकास में फैलाने के लिए उत्तरदायी। डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई मृदा A podzol B chernozem C spodosols D laterite. सूची दो जलवायु क्षेत्र एक शीतोष्ण शीतोष्ण कटिबंध दो शीत शीतोष्ण तीन गर्म और आर्द्र चार आर्द्र शीत शीतोष्ण। Code A B C D A दो एक चार तीन बी तीन चार दो एक सी दो तीन चार एक डी चार एक तीन दो। सही उत्तर है ए दो एक चार तीन। सवाल दावा ए केचुए कृषि के लिए अच्छे नहीं हैं। कारण आर केचुए मिट्टी को महीन कणों में तोड़कर नर्म बना देते हैं। कोड ए दोनों ए और आर सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी दोनों ए और आर सत्य है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सच है, लेकिन आर झूठ है। डी ए झूठ है, लेकिन आर सच है। सही उत्तर है डी ए झूठा है, लेकिन आर सच है। सवाल निम्नलिखित में से किसे नवीनतम माना जाता है? ए हीडलबर्ग मानव, बी क्रो मैग्नन मानव, सी पिल्ट मैग्नन इंसान, डी निएंडरथल मानव। सही उत्तर है बी क्रो मैग्नन मानव। सवाल माना जाता है कि पहला पक्षी पृथ्वी की सतह पर प्रकट हुआ था। ए 300 मिलियन साल पहले, बी 200 मिलियन साल पहले, सी 150 मिलियन साल पहले, डी 100 मिलियन साल पहले। सही उत्तर है सी 150 मिलियन साल पहले। सवाल खानाबदोश चरवाहों के सबसे आम क्षेत्र हैं। ए गर्म आर्द्र क्षेत्र, बी ठंडे आर्द्र क्षेत्रों, सी बरसात के क्षेत्रों, डी शुष्क क्षेत्र।
सही उत्तर है डी शुष्क क्षेत्र। सवाल ट्रांसह्यूमन्स का अर्थ है ए खेत में जानवरों का प्रवास, बी नौकरी की तलाश में मानव प्रवास, सी घाटी से पहाड़ और इसके विपरीत लोगों और उनके झुंडों की मौसमी आवाजाही, डी खानाबदोशों का प्रवास। सही उत्तर है सी घाटी से पहाड़ और इसके विपरीत लोगों और उनके झुंडों की मौसमी आवाजाही। सवाल किस महाद्वीप को मानवता का पालना कहा जाता है? A Asia, B Africa, C Europe, D दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है बी अफ्रीका। सवाल किस नस्लीय समूह के सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? A Negroid, B Mongoloid, C Australoid, D Caucasoid. सही उत्तर है डी काकेशॉइड। सवाल जिप्सियों का मूल घर था ए मिस्र, बी रूस, सी भारत, डी फारस। सही उत्तर है सी भारत। सवाल मूल अफ्रीकी जनजाति पिग्मी निम्नलिखित में से किस नदी घाटियों में पाई जाती है? A Niger, B Congo, C Nile, D Zambezi. सही उत्तर है बी कांगो। सवाल पिग्मीज के निवासी हैं A Africa, B Asia, C Australia, D दक्षिण अमेरिका। सही उत्तर है ए अफ्रीका। सवाल निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पिग्मी पाए जाते हैं? ए सहारा, बी कालाहारी, सी भूमध्यरेखीय वन, डी पंपास। सही उत्तर है सी भूमध्यरेखीय वन। सवाल नीचे दिखाए गए चार घरों में से कौन सा पिग्मी के घर के प्रकार का प्रतिनिधित्व करता है? ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार।
सही उत्तर है ए एक। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देहाती खाना बदोश नहीं है? ए बौने, बी कजाक, सी मसाई, डी लेप्स। सही उत्तर है ए बौने। सवाल जैविक समुदायों के भीतर समुदाय में बने रहने के लिए बड़ी संख्या में अन्य प्रजातियों की क्षमता का निर्धारण करने में कुछ प्रजातियां महत्वपूर्ण हैं। ऐसी जातियां कहलाती हैं। ए कीस्टोन प्रजातियां, बी एलोपेट्रिक प्रजातियां, सी सहानुभूति प्रजातियां, डी संकटग्रस्त प्रजातियां। सही उत्तर है ए कीस्टोन प्रजातियां। सवाल निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? A Eskimo Canada, B Oraon Japan, C Lapps Bharat, D Gond Africa. सही उत्तर है ए एस्किमो कनाडा। सवाल निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? A Eskimo Amazon basin, B Pygmy Irrawaddy basin, ग बुंदू सहारा, डी बुशमैन कालाहारी। सही उत्तर है डी बुशमैन कालाहारी। सवाल एस्किमो किस देश के निवासी हैं? A Canada, B Mongolia, C Malaya, D Sri Lanka. सही उत्तर है ए कनाडा। सवाल प्रमुख द्वीप जहां एस्किमो रहते हैं है A New Guinea, B Hawaii, C Greenland, D Iceland. सही उत्तर है सी ग्रीनलैंड। सवाल सेमांग जनजाति किस घने उष्णकटिबंधीय जंगल में रहती है? A Amazonia, B Indonesia, C Malaysia, D Congo. सही उत्तर है सी मलेशिया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? A Berber Morocco, B Inuits Canada, C Semang Indonesia, D Veddas Sri Lanka.
सही उत्तर है सी सेमांग, इंडोनेशिया। सवाल, जुलू एक जनजाति से संबंधित है। ए न्यूजीलैंड, बी दक्षिण अफ्रीका, C Zimbabwe, D Mexico. सही उत्तर है बी दक्षिण अफ्रीका। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A Ainu Japan, B Bushman दक्षिण अफ्रीका संघ, C Maasai Kenya, D Papuans New Guinea. सही उत्तर है बी बुशमैन दक्षिण अफ्रीका संघ। सवाल विश्व के किस क्षेत्र को आप बुशमैन से संबद्ध करेंगे? ए पूर्वी अफ्रीका, बी सहारा रेगिस्तान, सी न्यूजीलैंड, डी कालाहारी। सही उत्तर है डी कालाहारी। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? A Hamites Uganda, B Semites Malaysia, C Sakai Sudan, D Bushman Botswana. सही उत्तर है डी बुशमैन बोत्सवाना। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ए मध्य Asia Alpine, B Congo basin Negrito, C Kalahari Bushman, D Scandinavia Nordic. सही उत्तर है बी कांगो बेसिन नेग्रिटो। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए किर्गिज मध्य एशिया, बी मसाई पश्चिमी अफ्रीका, सी रेड इंडियन उत्तरी अमेरिका, डी एस्किमो ग्रीनलैंड। सही उत्तर है बी मसाई पश्चिमी अफ्रीका। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? A Maori New Zealand, B Maasai Zambia, C Maya Guatemala, D Bushman Kalahari.
सही उत्तर है बी मसाई, जाम्बिया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा तत्कालीन सोवियत संघ का हिस्सा था, जिस पर कुर्द आबादी फैली हुई है? A Armenia, B Azerbaijan, C Georgia, D Turkmenistan. सही उत्तर है ए आर्मेनिया। सवाल इनुइट लोग नहीं पाए जाते हैं। A Alaska, B Greenland, C Canada, D Sweden. सही उत्तर है बी ग्रीनलैंड। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ए फुलानी, पश्चिम Africa, B Bantu, Sahara, C Maasai, पूर्वी अफ्रीका, डी नुबा, सूडान। सही उत्तर है बी बंटू, सहारा। सवाल निम्न में से कौन सा क्षेत्र लैप्स जनजाति के लिए प्रसिद्ध है? A Alaska, B Scandinavia, C Greenland, D Iceland. सही उत्तर है बी स्कैंडिनेविया। सवाल उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी निम्नलिखित में से किस नस्लीय समूह से संबंधित हैं? A Austric, B Caucasoid, C Mongoloid, D Negroid. सही उत्तर है सी मंगोलॉयड। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई जनजाति A Kyrgyz, B Bushman, C Ainu, D Bedouin. सूची दो क्षेत्र एक जापान दो अरब तीन मध्य एशिया चार Kalahari. Code A B C D A तीन एक चार दो बी दो तीन चार एक सी तीन चार एक दो डी एक दो तीन चार।
सही उत्तर है सी तीन, चार, एक, दो। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई जनजाति A Eskimo B Maasai C Bedouin D Bushman. सूची दो देश एक बोत्सवाना दो सऊदी अरब तीन कनाडा चार Kenya. Code A B C D A एक दो तीन चार बी चार तीन दो एक सी तीन चार दो एक डी दो चार एक तीन। सही उत्तर है सी तीन चार दो एक। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई मतलब ध्रुवीय क्षेत्रों में A kayak B Inuit C umiak D sledge. सूची दो कार्य एक परिवहन के लिए नाव दो कुत्ते द्वारा खींचे जाने वाला वाहन तीन संकरी शिकार वाली नाव चार snow house. Code A B C D A तीन चार एक दो बी दो एक चार तीन सी एक दो तीन चार डी चार तीन दो एक। सही उत्तर है ए तीन चार एक दो। सवाल सूची आई को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची आई जनजाति A Bushman B Bedouins C Pygmies D Maasai. सूची दो देश एक कांगो दो नामीबिया तीन सऊदी अरब चार Kenya. Code A B C D A एक दो तीन चार बी चार तीन दो एक सी दो तीन एक चार डी चार तीन एक दो।
सही उत्तर है सी दो, तीन, एक, चार। सवाल सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है। ए, चीनी, बी, अंग्रेजी, सी, बंगाली, डी, स्पेनिश। सही उत्तर है ए, चीनी। सवाल निम्नलिखित में से किस देश की स्पेनिश आधिकारिक भाषा नहीं है? A, Chile, B, Colombia, C, Congo गणराज्य, डी, क्यूबा। सही उत्तर है सी, कांगो गणराज्य। सवाल एस्पेरांतो क्या है? ए, लैटिन अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत, बी, स्पेन के बंदरगाह शहर, ग, एक खेल का नाम, डी, विश्व भाषा के रूप में सेवा करने के लिए एक कृत्रिम भाषा। सही उत्तर है डी, विश्व भाषा के रूप में सेवा करने के लिए एक कृत्रिम भाषा। सवाल विश्व में सर्वाधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है। ए, हिंदी, बी, अंग्रेजी, सी, मंदारिन, डी, स्पेनिश। सही उत्तर है सी, मंदारिन। सवाल निम्नलिखित में से किस देश में तमिल एक प्रमुख भाषा है? A, Myanmar, B, Indonesia, C, Mauritius, D, Singapore. सही उत्तर है डी, सिंगापुर। सवाल नीचे अमेरिका का मानचित्र दिया गया है। छायांकित, चिन्हित एक और दो, बिंदीदार, चिन्हित तीन और मैदानी क्षेत्र, चिन्हित चार, क्रमशः उन क्षेत्रों को इंगित करते हैं जहां बोली जाने वाली भाषाएं हैं। ए, स्पेनिश, फ्रेंच, पुर्तगाली और अन्य, बी, फ्रेंच, स्पेनिश, पुर्तगाली और अन्य, सी, फ्रेंच, पुर्तगाली, स्पेनिश और अंग्रेजी, डी, पुर्तगाली, फ्रेंच, स्पेनिश और अन्य। सही उत्तर है सी, फ्रेंच, पुर्तगाली, स्पेनिश और अंग्रेजी। सवाल निम्नलिखित में से किस देश में चावल की खेती का सबसे बड़ा क्षेत्र है? ए, चीन, B, Bharat, C, Japan, D, Philippines.
सही उत्तर है बी भारत। सवाल विश्व का सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक देश है। ए संयुक्त राज्य अमेरिका, बी भारत, सी चीन, डी कनाडा। सही उत्तर है सी चीन। सवाल विश्व में गेहूँ और चावल दोनों का अग्रणी उत्पादक है। ए चीन, बी भारत, सी यूएसए, डी फ्रांस। सही उत्तर है ए चीन। सवाल विश्व में चावल उत्पादन में भारत का स्थान है। पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। सही उत्तर है बी दूसरा। सवाल निम्नलिखित में से किस देश में चावल की सर्वाधिक उत्पादकता है? ए चीन, बी भारत, सी जापान, डी जर्मनी। सही उत्तर है ए चीन। सवाल संकर धान की खेती सर्वाधिक लोकप्रिय है। ए जापान, बी चीन, सी कोरिया, डी भारत। सही उत्तर है बी चीन। सवाल विश्व का राइस जीन बैंक स्थित है। ए चीन, B Philippines, C Japan, D Bharat. सही उत्तर है बी फिलीपींस। सवाल विश्व का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक है। ए ब्राजील, बी चीन, सी भारत, डी इंडोनेशिया। सही उत्तर है ए ब्राजील। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया में गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? ए ब्राजील, बी क्यूबा, सी भारत, डी चीन। सही उत्तर है सी भारत। सवाल विश्व में चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक हैं। ए बेल्जियम और चीन, बी फ्रांस और रूस, सी जर्मनी और यूएसए, डी तुर्की और यूक्रेन।
सही उत्तर है बी फ्रांस और रूस। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश चुकंदर से ही चीनी का उत्पादन करता है? A France, B Ukraine, C Germany, D Italy. सही उत्तर है बी यूक्रेन। सवाल विश्व में कपास के बीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ए चीन, बी मिस्र, सी यूएसए, डी रूस। सही उत्तर है ए चीन। सवाल विश्व में निम्नलिखित में से किस देश में कपास का प्रति हेक्टेयर उत्पादन सबसे अधिक है? A Israel, B Mexico, C Pakistan, D Australia. सही उत्तर है डी ऑस्ट्रेलिया। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश अरंडी तिलहन का सबसे बड़ा उत्पादक निर्यातक है? A France, B Bharat, C Japan, D चीन। सही उत्तर है बी भारत। सवाल विश्व में केले का सबसे बड़ा उत्पादक है? A Colombia, B Zimbabwe, C Malaysia, D Bharat. सही उत्तर है डी भारत। सवाल विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक है? A Brazil, B Bharat, C Indonesia, D फिलिस्तीन। सही उत्तर है सी इंडोनेशिया। सवाल विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ए चीन, B Bharat, C Pakistan, D Bangladesh. सही उत्तर है ए चीन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश अपने चीनी उत्पादन का उच्चतम प्रतिशत निर्यात करता है? A Bharat, B Mauritius, C Mexico, D चीन।
सही उत्तर है बी मॉरिशस। सवाल विश्व में प्राकृतिक रबड़ के दो प्रमुख उत्पादक हैं। ए ब्राजील और मलेशिया, बी वियतनाम और भारत, सी चीन और फिलीपींस, डी थाईलैंड और इंडोनेशिया। सही उत्तर है डी थाईलैंड और इंडोनेशिया। सवाल विश्व के प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन का लगभग एक तिहाई भाग किससे प्राप्त होता है? A Bharat, B Indonesia, C Malaysia, D Thailand. सही उत्तर है डी थाईलैंड। सवाल रबर की सर्वाधिक खेती होती है। ए भारत, बी चीन, सी इंडोनेशिया, डी इंग्लैंड। सही उत्तर है सी इंडोनेशिया। सब बीमारी के कारण श्रीलंका में कॉफी की खेती बंद कर दी गई थी। ए पत्ता अंगमारी, बी पत्ता स्थान, सी पत्ती जंग, डी सड़ांध। सही उत्तर है सी पत्ती जंग। सवाल ब्राजील में कॉफी के बड़े बागान कहलाते हैं। ए एस्टेट, बी एस्टेंसियस, सी कलखोज, डी फैजेंस। सही उत्तर है डी फैजेंस। सवाल विश्व में कॉफी के दो प्रमुख उत्पादक हैं। ए ब्राजील और कोलंबिया, बी ब्राजील और वियतनाम, सी मैक्सिको और भारत, डी इथियोपिया और मैक्सिको। सही उत्तर है बी ब्राजील और वियतनाम। सवाल विश्व में कुल कॉफी उत्पादन के प्रतिशत की दृष्टि से शीर्ष पर देश है। A Colombia, B Brazil, C Bharat, D Ethiopia. सही उत्तर है बी ब्राजील। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में कॉफी का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक है? A Indonesia, B Colombia, C Vietnam, D Brazil.
सही उत्तर है सी वियतनाम। सवाल रोबस्टा अफ्रीका में उत्पादित की एक किस्म है। एक केला, बी कॉफी, सी तंबाकू, डी कोको। सही उत्तर है बी कॉफी। सवाल यू एस ए के निम्नलिखित में से किस राज्य में कॉफी उगाई जाती है? A Florida, B California, C Hawaii, D Arizona. सही उत्तर है सी हवाई। सवाल कौन सा फल उष्णकटिबंधीय नहीं है? ए अखरोट, बी नारियल, सी सेब, डी काजू। सही उत्तर है सी सेब। सवाल प्रणाली के तहत छोटे आकार के जोत पर बड़ी मात्रा में श्रम लगाया जाता है। ए भूमध्यसागरीय खेती, बी ओरिएंटल खेती, सी वाणिज्यिक खेती, डी वाणिज्यिक बागवानी। सही उत्तर है डी वाणिज्यिक बागवानी। सवाल एक फसल प्रणाली जहां फसलों को लगाए गए पेड़ों की पंक्तियों के बीच अंतराल में उगाया जाता है कहा जाता है। ए रिले फसल, बी मिश्रित फसल, सी अंतर फसल, डी गली फसल। सही उत्तर है डी गली फसल। सवाल मोनोकल्चर की एक विशिष्ट विशेषता है। ए वाणिज्यिक अनाज की खेती, बी स्थानांतरित खेती, सी निर्वाह खेती, डी जैविक खेती। सही उत्तर है ए वाणिज्यिक अनाज की खेती। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा स्थानांतरित खेती का प्रकार नहीं है? ए झूमिंग, बी फैंग, सी मिल्पा, डी फैजेंडा। सही उत्तर है डी फैजेंडा। सवाल तोंगिया कृषि की जाती है। A Myanmar, B Japan, C New Zealand, D Philippines.
सही उत्तर है ए, म्यांमार। सवाल अजोला एनाबीना जैव उर्वरक का प्रयोग फसल के लिए किया जाता है। ए, गेहूँ, बी, चावल, सी, सरसों, डी, कपास। सही उत्तर है बी, चावल। सवाल निम्नलिखित में से किसका उपयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? ए, नीम, B, azolla, C, urea, D, potassium. सही उत्तर है बी, एजोला। सवाल नील हरित शैवाल का उपयोग निम्नलिखित में से किस फसल उत्पादन को प्रेरित करने के लिए जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? ए, गेहूँ, बी, चावल, सी, ग्राम, डी, सरसों। सही उत्तर है बी, चावल। सवाल अल्फाल्फा है क, एक प्रकार की घास, बी, एक जनजाति, सी, एक जानवर, डी, एक शहर। सही उत्तर है क, एक प्रकार की घास। सवाल पोडजोल क्या है? ए, शंकुधारी वन क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी, बी, शुष्क क्षेत्र की मिट्टी, सी, बहुत उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी, डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ए, शंकुधारी वन क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी। सवाल मोचा कॉफी उगाई जाती है। A, Iraq, B, Brazil, C, Argentina, D, Yemen. सही उत्तर है डी, यमन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा चाय में नहीं पाया जाता है? A, theanine, B, caffeine, C, tannin, D, morphine. सही उत्तर है डी, मॉर्फिन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कथन नहीं है? ए, घाना में कोको की खेती लोकप्रिय है। बी, कॉफी ब्राजील की एक महत्वपूर्ण वृक्षारोपण फसल है। सी, श्रीलंका चाय के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। डी, गन्ना मलेशिया की प्रमुख वृक्षारोपण फसल है।
सही उत्तर है डी गन्ना मलेशिया की प्रमुख वृक्षारोपण फसल है। सवाल हेरोइन कहाँ से प्राप्त की जाती है? ए भांग, बी अफीम, सी तंबाकू, डी सुपारी। सही उत्तर है बी अफीम। सवाल निम्नलिखित में से किस देश के समूह में मक्का मुख्य भोजन के रूप में उपयोग किया जाता है? ए पश्चिमी यूरोप, बी रूस, सी मध्य अफ्रीका, डी दक्षिण पूर्व एशिया। सही उत्तर है सी मध्य अफ्रीका। सवाल सैक्रामेंटो सैन जोकिन वैली, जो अमेरिका में कांच और साइट्रस फलों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, स्थित है। A California, B Alaska, C Mexico, D Colombia. सही उत्तर है ए कैलिफोर्निया। सवाल निम्नलिखित में से किस देश में पहली बार उच्च उपज देने वाली किस्म के बीज विकसित किए गए थे? ए अर्जेंटीना, बी चीन, सी मैक्सिको, डी भारत। सही उत्तर है सी मैक्सिको। सवाल कत्था उत्पादन के लिए किस पेड़ की लकड़ी का उपयोग किया जाता है? ए साल, बी खैर, सी बबूल, डी साजा। सही उत्तर है बी खैर। सवाल मूंगफली किसकी प्रमुख फसल है? A Georgia, B Gambia, C Ghana, D Guatemala. सही उत्तर है बी गैम्बिया। सवाल मूंगफली का मूल स्थान है। A Australia, B Brazil, C चीन, डी दक्षिण अफ्रीका। सही उत्तर है बी ब्राजील। सवाल विश्व का सबसे आकर्षक, सबसे गर्म और हल्का ऊन शहतूश का उत्पादन होता है। A Nepal, B Uzbekistan, C चीन, डी बांग्लादेश।
सही उत्तर है सी, चीन। सवाल शाहतोश शॉल किसके बालों से बनाया जाता है? ए, हंगुल, बी, चिंकारा, सी, चीरू, डी, मेरिनो। सही उत्तर है सी, चीरू।